with SK में आज हम करंट अफेयर्स की क्लास में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ उपस्थित हैं, जो कि आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे साथ देखिए करंट अफेयर्स का पहला प्रश्न। तो आज करंट अफेयर्स में हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने किस स्थान पर विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफार्म का उद्घाटन किया? तो किस प्लेटफार्म का उद्घाटन किया है? तो उस प्लेटफार्म का नाम है श्री सिद्धरुद्ध श्री, आप हमारे साथ लिखते चलिए, Shri Siddharudha Swami ji railway station, Swami ji railway station. और ये कहाँ पर है रेलवे स्टेशन? यह है कर्नाटका में। और कर्नाटका के कहाँ पर है? या कर्नाटका के हुबली में स्थित है। हुबली कहाँ पर स्थित है? कर्नाटका में है। अब यह भारत जो है विश्व के सबसे लंबे प्लेटफार्मों की सूची में ये नंबर एक पर हो गया है। इसकी कुल लंबाई जो है 1507 मीटर है। इसकी कुल लंबाई जो है 1507 मीटर है। और मतलब अगर फीट में हम इसको देखें तो इसका जो है 4938 फीट में है। जैसे लंबाई में अगर मीटर में देखेंगे तो 1507 मीटर है, अगर फीट में देखेंगे तो 4938 फीट है। और इसका जो लागत आया है, इसके निर्माण में जो लागत आई है वो बीस पॉइंट जीरो एक करोड़ रुपए की लागत आई है। इसे क्षेत्र में रेल यात्रा की बढ़ती मांग को संभालने हेतु बनाया गया है। और यह जो रेलवे स्टेशन है भारत के सबसे महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशनों में से एक है, जहां सैकड़ों ट्रेनें देश से विभिन्न भागों से जुड़ती हैं। इस स्टेशन का जो नाम है तो इसका नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया है। तो इसका नाम जो है Guinness book of Guinness book of world record में शामिल किया गया है। तो इसलिए यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप इसको याद रखेंगे। यह जो Guinness book of world record में इसको शामिल किया गया और यह जो स्टेशन है यह महत्वपूर्ण कोयला मार्ग भी है। तो इस स्टेशन से को, कोयले की ढुलाई भी बहुत होती है। कर्नाटका के बारे में हमने आपको कई बार बता दिया है। कर्नाटका की राजधानी मैंगलुरु बेंगलुरु है और यहाँ के जो राज्यपाल हैं, कर्नाटका के राज्यपाल थावर चंद गहलोत हैं। ये पूछे जा सकते हैं, थावर चंद गहलोत। और यहाँ के मुख्यमंत्री अभी तक तो बसवराज बोम्मई हैं। अब आगे देखते हैं हमारा अगला प्रश्न आज का। अगला प्रश्न है, हाल ही में एक समुद्री साझेदारी अभ्यास अरब सागर में आयोजित किया गया। यह भारत एवं किसके मध्य आयोजित किया गया था? तो यह भारत और फ्रांस के मध्य में आयोजित किया गया यह साझेदारी अभ्यास था। यह भारतीय एवं जो फ्रांस की नौसेना है उसके मध्य आयोजित हुआ। और यह इसका आयोजन कब तक हुआ? इसका आयोजन 10 से 11 मार्च के बीच चला। यह जो अभ्यास हुआ इसमें स्वदेशी निर्मित गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट, तो जो हमारा I N S, I N S Sahyadri है उससे हमारा जो स्वदेशी निर्मित गाइडेड मिसाइल, स्वदेशी निर्मित गाइडेड मिसाइल है फ्रिगेट, गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट, इसने इसमें भाग लिया अभ्यास में। और आईएनएस सह्याद्री के बारे में आप जानते हैं, यह Shivalik class stealth multi role frigate है। अत्याधुनिक सेंसरों वाले हथियारों से युक्त है जो हवा एवं सतह और उपसतह से खतरों का पता लगाने और उन्हें बेअसर करने में सक्षम है। और फ्रांस, आप जानते हैं फ्रांस की राजधानी पेरिस में है और यहाँ के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों हैं, प्रधानमंत्री एलिजाबेथ वार्न है और यहाँ की मुद्रा यूरो फ्रैंक है। अब आगे देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, विश्व के सक्रिय ज्वालामुखी में से एक माउंट मेरापी किस देश में स्थित है? तो जो माउंट मेरापी ज्वालामुखी है यह किस देश में स्थित है? यह स्थित है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में यह जो माउंट मेरापी ज्वालामुखी है जो कि सक्रिय ज्वालामुखी है, यह हाल ही में प्रस्फुटित हुआ है, यानी कि इसका उद्गार हुआ है। इससे राख एवं गर, गर्म जो है बादल बन, बन गए हैं। यह इंडो, इंडोनेशिया का जो है यह सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। और यह आखिरी बड़ा जो विस्फोट हुआ था इसमें, आखिरी बड़ा विस्फोट 2010 में हुआ था और 2010 के बाद से यह छोटे-छोटे लगातार विस्फोट इसमें होते रहते हैं, लेकिन जो इस बार हुआ है वह काफ़ी बड़ा हुआ है। इंडोनेशिया में 120 से अधिक जो है सक्रिय ज्वालामुखी है। तो जो इंडोनेशिया में लगभग 120 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं और माउंट मेरापी उन सभी में सबसे अधिक सक्रिय है। तो जो इंडोनेशिया है इसमें पूरा ज्वालामुखी लगभग 120 से भी अधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं और जो ये माउंट मेरापी ज्वालामुखी है यह सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। और यह यहाँ का सबसे बड़ा पर्यटन स्थल भी है। जो माउंट मेरापी है यह पर्यटन स्थल भी है, इंडोनेशिया का प्रमुख पर्यटन स्थल भी है। और इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है। अभी इसकी राजधानी परिवर्तित हो, हो रही है। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं जो जोको विडोडो हैं और मुद्रा यहाँ की है इंडोनेशिया रुपया। और आगे चलते हैं आज के अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी लीन योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये लीन योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? तो लीन योजना जो है यह M S M E sector से संबंधित है। तो एम एस एम ई का यह जो है प्रतियोगिता योजना है। इसका उद्देश्य है भारत के एम एस एम ई के लिए वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता के लिए एक रोड मैप तैयार करना। और एम एस एम ई जो है यह लीन विनिर्माण प्रथाओं के बारे में जागरूकता प्रदान करना है। तो यह जो एम एस एम ई है तो लीन इसलिए चालू किया गया है जैसे एम एस ई और, और लीन के बीच में जो विनिर्माण हो रहे हैं उसमें लोगों को जागरूकता फैलाना है। और इस योजना के तहत इसमें प्रशिक्षित और सक्षम सलाहकारों के मार्गदर्शन में लीन मैन्युफैक्चरिंग टूल्स जैसे फाइव जी हो गया, काइजन हो गया, कनवन हो गया, फाइव जी हो गया, काइजन हो गया और कनवन हो गया, इन सबको शामिल किया गया है, जो कि आगे चलकर इन लोग इस योजना के माध्यम से इनको लागू करेंगे ताकि बेसिक, इंटरमीडिएट और एडवांस जैसे लीन स्तर प्राप्त किए जा सकें। इसके माध्यम से जो एम एस एम ई है इससे कचरे को कम करके गुणवत्ता एवं गतिविधि को बढ़ाया जा सके। और हमारे जो एम एस एम ई मंत्री हैं तो ये हमारे मंत्री हैं नारायण राणे। तो इस मंत्रालय के मंत्री कौन है? नारायण राणे इस मंत्रालय के मंत्री हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, त्रिपक्षीय सुरक्षा साझेदारी आकुस में यूके यूएसए है, यूएसए एवं कौन सा देश शामिल है? तो आकुस में जो है इसमें कितने देश शामिल हैं? तो इसमें तीन देश शामिल हैं। उन तीन देशों में एक यूके हो गया, एक यूएसए हो गया और एक कौन शामिल है? उसमें एक शामिल है ऑस्ट्रेलिया। तो ये तीन देश मिल करके आकुस का निर्माण करते हैं। तो जो यूके हैं, यूके के प्रधानमंत्री ने इस आकुस समझौते पर पूर्ण करने के लिए सैन डियागो में एक आयोजन होगा जिसमें यूके के प्रधानमंत्री यानी कि ऋषि सुनक भाग लेंगे। और यह जो है आकुस जो है यह यूके, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया तीनों के बीच एक त्रिपक्षीय सुरक्षा साझेदारी है जो कि ऑस्ट्रेलिया को परमाणु ऊर्जा पनडुब्बी प्रदान करने के लिए बनाई गई है। और ये जो त्रिपक्षीय सुरक्षा साझेदारी इन तीनों के बीच में हुई है तो इनमें ऑस्ट्रेलिया को परमाणु ऊर्जा पनडुब्बी प्रदान करने के लिए यह साझेदारी हुई है। यह चीन का मुकाबला करने के लिए बनाया गया है। तो ये जो त्रिपक्षीय साझेदारी बनी है यह चीन को काउंटर करने के लिए बनाया गया है, जो कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में काम करेगा। यूके एवं यूएसए ऑस्ट्रेलिया के साथ परमाणु ऊर्जा जो पनडुब्बियों हैं, तो इन पनडुब्बियों का निर्माण करने के लिए इन तीनों को प्रौद्योगिकी साझा करना है। और आकुस जो है एक सैन्य साझेदारी है, तो आकुस जो है यह एक सैन्य साझेदारी है। और एक आप सुने होंगे क्वाड, तो ये एक सैन्य साझेदारी है। और आप एक सुने होंगे क्वाड, क्वाड में कितने देश हैं? क्वाड में चार देश शामिल हैं। क्वाड में जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, हमारा भारत है, भारत है और यूएसए है। ये चारों देश मिलकर के क्वाड का निर्माण करते हैं। क्वाड क्या है? को या क्वाड एक रणनीतिक साझेदारी है। क्वाड एक रणनीतिक साझेदारी है जो कि अनौपचारिक समूह समूहों का प्रतिनिधित्व करती है। और यह चौ जो है चतुर्पक्षीय क्वाड जो है चतुर्पक्षीय सुरक्षा साझेदारी है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में हमने कई बार बताया, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और यहाँ के जो प्रेजेंट प्रधानमंत्री है एंथोनी अल्बनीज हैं और यहाँ की मुद्रा जो है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर है। अब हम आगे समझ लेते हैं अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारत को हाल ही में आईएसएसएफ विश्व कप फुट 2023 में अपना प्रथम मेडल प्राप्त हुआ, इसे किसने जीता है? तो इसके जो विजेता हैं वह पृथ्वीराज टोंडीमन है। तो पृथ्वीराज टोंडीमन जो हैं यह आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में प्रथम मेडल प्राप्त करने वाले पृथ्वीराज हैं। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन यानी कि आईएसएसएफ में शॉटगन विश्व कप 2023 में कांस्य पदक जीता है। तो इन्होंने जो जीता है कौन सा पदक जीता है? यह कांस्य पदक जीता है। यह दोहा कतर में आयोजित हो रहा था। तो यह कहाँ पर हो रहा था? यह दोहा कतर, कतर में हो रहा था। दोहा कतर की राजधानी है। यहाँ पर इसका आयोजन हो रहा था। और ओगुझान तुजुन तुर्की के जो हैं उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। वो ओगुझान तुजुन जो हैं वह दो बार के विश्व चैंपियन रह चुके हैं। और मैथ्यू जॉन जो हैं वह सिल्वर पदक के साथ हैं जो कि ग्रेट ब्रिटेन के हैं। और अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन जो है या आईएसएसएफ जो है इसकी जानकारी हमने आपको कई बार दिया है। इसकी स्थापना 1907 में हुई थी और इसके जो चेयरमैन हैं, चेयरमैन हैं व्लादिमीर, व्लादिमीर लिसिन। व्लादिमीर लिसिन यहाँ के चेयरमैन हैं आईएसएसएफ के। और महासचिव जो हैं, महासचिव बिली ग्रिल हैं। बिली ग्रिल यहाँ के महासचिव हैं। और अंतर्राष्ट्रीय जो शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन है, आईएसएसएफ है, यह ओलंपिक के शूटिंग खेलों को नियंत्रित करता है। इसमें जो है कि लगभग जो खेल हैं, राइफल है, शॉटगन है और पिस्टल है। तो इनका नियंत्रण करने का काम यह आईएसएसएफ का, इसमें प्रमुख भूमिका आईएसएसएफ की रहती है जो इन सब का नियंत्रण करती है। और इसका जो इस बार इस वर्ष 2023 का आयोजन हुआ था, दोहा कतर में हुआ था और इसमें भारत की तरफ से पहले मेडल प्राप्त करने वाले पृथ्वीराज टोंडन, टोंडीमन हैं। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी ने किस अरब देश के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है? तो इन्होंने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो एक कतर के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेने वाले हैं शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी। यह जो है शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज का स्थान लेंगे। तो इनसे पहले जो थे, तो ये वर्तमान में हैं और इनसे पहले जो है उनका आप नाम नोट कर सकते हैं, शेख खालिद, शेख खालिद बिन खलीफा, खलीफा बिन अब्दुल अजीज, बिन अब्दुल अजीज इनसे पुराने वाले हैं। अब नए में शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी हैं जो कि कतर के नए प्रधानमंत्री के पद के रूप में शपथ लेंगे। और इनकी यह नियुक्ति जो है यूएई के शासक एमीर शेख तामिम बिन हमाद अल थानी द्वारा की गई है। और कतर की राजधानी हमने अभी आपको ऊपर ही बताया दोहा है। और यहाँ की मुद्रा जो है रियाल है, कतरी रियाल। आज के हम अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न है, हेनली एंड पार्टनर्स की दुनिया के सबसे अमीर शहरों की सूची में पहला स्थान किसे मिला है? तो यह स्थान प्राप्त करने वाला न्यूयॉर्क है। तो हेनली एंड पार्टनर्स की रिपोर्ट के अनुसार न्यूयॉर्क दुनिया का सबसे धनवान शहर बन गया है।
और हेनली और पार्टनर्स की रिपोर्ट जो है या विश्व के सबसे धनी शहरों की रिपोर्ट जो है 2023 की, 2023 में उच्च नेटवर्थ व्यक्तिगत जनसंख्या डेटा में दुनिया भर के नौ क्षेत्रों जैसे कि अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, सीआईएस, पूर्वी एशिया, यूरोप, मध्य पूर्व, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी एशिया और दक्षिणी पूर्व एशिया के लगभग सत्तानवे शहरों को इसमें शामिल किया गया है। तो इन सब देशों के सत्तानवे शहर इसमें शामिल हैं और जो इसमें डेटा की आपूर्ति की गई है wealth intelligence firm New World Wealth द्वारा की गई है, जो वर्तमान में देशों और शहरों के बीच वैश्विक धन प्रवासन प्रवृत्तियों को व्यवस्थित रूप से ट्रैक करती है। धन की परिभाषा जो है, हमारे उद्देश्यों के लिए धन का अर्थ निवेश योग्य संपत्ति है, जिसमें संपत्ति, नकदी और सूचीबद्ध कंपनी होल्डिंग्स आदि शामिल होते हैं। तो इसमें जो investment migration firm Henley and Partners की रिपोर्ट जो है, यह दुनिया के दस सबसे धनवान शहरों की सूची के मुताबिक जो है तीन पॉइंट चार लाख मिलीनियर जो हैं, तीन पॉइंट चार लाख मिलीनियर जो हैं इस सूची में दुनिया जो है मिलीनियर के साथ न्यूयॉर्क दुनिया का सबसे धनवान शहर है। तो न्यूयॉर्क जो है या दुनिया के सबसे धनवान शहरों में है। इसके बाद टोक्यो है, तो ये टोक्यो है या दूसरे नंबर पर है, न्यूयॉर्क पहले नंबर पर है। और जो टोक्यो है इसकी जो जैसे कि न्यूयॉर्क की जो ओवरऑल मुद्रा बताई गई है तीन पॉइंट चार लाख मिलीनियर यहाँ पर हैं। और जापान में है, जापान में नो आप टोक्यो जापान में नोट कर लीजिए टू नाइन्टी थ्री हंड्रेड, दो लाख नब्बे हज़ार तीन सौ यहाँ के मिलीनियर हैं, जो कि एशिया के सबसे अमीर शहरों में शामिल है। अमेरिका के जो बे एरिया है सैन फ्रांसिस्को और सिलिकॉन वैली, वहाँ पर सैन फ्रांसिस्को का आप नोट कर सकते हैं दो लाख पचासी हज़ार। यहाँ के जो मिलीनियर हैं वे तीसरे स्थान पर है, तो सैन फ्रांसिस्को तीसरे स्थान पर है। और इस साल जो लंदन है, लंदन चौथे स्थान पर आ गया है। और यूरोप का जो सबसे अमीर शहर है वह लंदन है। इसके बाद सिंगापुर है जो कि मिलीनियर के साथ पाँचवें स्थान पर है। इस सूची में अमेरिका के चार शहर, जैसे कि अमेरिका के चार शहरों में न्यूयॉर्क हो गया, द बे एरिया हो गया, लॉस एंजल्स हो गया, लॉस एंजल्स हो गया और शिकागो हो गया। तो ये अमेरिका के चार शहर मिलेनियर में आगे हैं और उनमें सबसे आगे है न्यूयॉर्क। और टॉप 50 में भारत का सबसे धनी शहर मुंबई जो है यह 21वें स्थान पर आया है। तो हमारे भारत का जो मुंबई शहर है यह 21वें स्थान पर है, जो कि नोट कर लीजिए आप, उनसठ हज़ार चार सौ मिलीनियर हमारे यहाँ मुंबई में निवास करते हैं। और दिल्ली का आंकड़ा आप देख लीजिए, दिल्ली का जो है, जो हमारे देश की राजधानी दिल्ली है, यह छत्तीसवें स्थान पर है। और यहाँ के जो मिलीनियर हैं, यहाँ के मिलीनियर हैं तीस हज़ार दो सौ। वहीं बेंगलुरु, कोलकाता और हैदराबाद जो है वह वो भी टॉप हंड्रेड में शामिल हैं। अब आगे देख लेते हैं आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हुरुन के ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 के अनुसार सर्वाधिक यूनिकॉर्न देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो हुरुन के ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत को शीर्ष स्थान पर रखा गया है, यानी कि पहले स्थान पर भारत को इसमें जगह मिली है। हुरुन जो है या हुरुन द्वारा ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स जो है 2023 जो जारी की गई है या 18 अप्रैल 2023 को जारी की गई है। तो इसका जो आंकड़ा जारी किया गया है यह 18 अप्रैल 2023 को इसका आंकड़ा जारी किया गया है। हुरुन रिसर्च ने 48 देशों और 271 शहरों में स्थित दुनिया में 1361 यूनिकॉर्न पाए हैं। तो 1361 यूनिकॉर्न जो है इन्होंने कितने देशों से? 48 देशों से और 271 शहरों से इन्होंने यह डाटा इकट्ठा किया है कि 48 देशों में 271 शहरों में 1361 यूनिकॉर्न हुरुन के जो ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में इन्होंने इतने शहरों को अपने इंडेक्स में शामिल किया है। और इस रिपोर्ट का जो दायरा है, इस रिमोट अथवा जो ये रिपोर्ट आई है इसके अनुसार अमेरिका में अमेरिका में इन्होंने छः सौ छाछठ यूनिकॉर्न और चीन जो है, चीन में 316 यूनिकॉर्न और भारत में 138 यूनिकॉर्न संख्या में मामले में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश बना हुआ है। उसके बाद यूके और जर्मनी है।
तो दुनिया का सबसे तीसरा बड़ा देश बना है। संयुक्त राज्य अमेरिका जो है यह विशेष रूप से सिलिकॉन वैली जो कि विदेशों से सबसे अधिक यूनिकॉर्न संस्थापकों को आकर्षित करता है। इसके बाद यूरोप है, चीन है, इजराइल, रूस और भारत ने यूनिकॉर्न संस्थापकों के लिए मार्ग प्रशस्त किया है। अमेरिका और चीन के बाहर जिन देशों में यूनिकॉर्न में उछाल देखा गया है उसका नेतृत्व हमारा भारत कर रहा है। उसके बाद ब्रिटेन और जर्मनी का स्थान है। तो भारत के बाद ब्रिटेन और जर्मनी आते हैं। और जो यूनिकॉर्न की जो सर्वाधिक यूनिकॉर्न वाले शहर हैं उनको आप नोट कर लीजिए। सर्वाधिक यूनिकॉर्न वाले शहर तो सर्वाधिक कहाँ कहाँ पर हैं? तो सर्वाधिक यूनिकॉर्न जो हैं वो सैन फ्रांसिस्को में है। तो सैन फ्रांसिस्को में कितने यूनिकॉर्न हैं? तो सैन फ्रांसिस्को में हमारे एक सौ इक्यासी यूनिकॉर्न हैं। न्यूयॉर्क में जो है, न्यूयॉर्क में 126 यूनिकॉर्न हैं। और वहीं बीजिंग, जो बीजिंग शहर है चीन का, जो कि उसका राजधानी है चीन की, वहाँ पे 79 यूनिकॉर्न हैं। और सर्वाधिक मूल्यवान यूनिकॉर्न जो कि बाइट बाइट डांस है, बीजिंग यूएसए 200 बिलियन डॉलर की है। स्पेस एक्स एक सौ सैंतीस बिलियन अमेरिकी डॉलर की है। और सबसे नवीनतम यूनिकॉर्न में टेलीग्राम, वीवो, ओप्पो हैं। इन देशों में कोई यूनिकॉर्न नहीं है, जिनमें से रूस हो गया, सऊदी अरब, पोलैंड, वेनेजुएला और दक्षिण अफ्रीका, यहाँ पर कोई भी यूनिकॉर्न नहीं है। यूनिकॉर्न निवेशकों में जैसे हो गया सिकोया कैपिटल हो गया, टाइगर ग्लोबल मैनेजमेंट और सॉफ्ट बैंक शीर्ष देशों में है। और भारत के जो शीर्ष यूनिकॉर्न हैं, भारत के शीर्ष यूनिकॉर्नों को आप नोट कर लीजिए। इसमें हो गया बायजू हो गया, बायजू को शामिल किया गया है। एक एड टेक डेका कार्न एक कंपनी है। स्विगी हो गया, स्विगी हो गया एक फूड, स्विगी एक फूड टेक प्लेटफार्म है। ड्रीम इलेवन हो गया, ड्रीम इलेवन आप जानते ही हैं। ड्रीम इलेवन जो है यह एक फैंटेसी गेमिंग कंपनी है। और जो बायजूस का पूरा मूल्यांकन किया गया है तो इसका 22 बिलियन डॉलर का मूल्यांकन किया गया, 22 बिलियन डॉलर का मूल्यांकन जो है बायजूस का किया गया है। स्विगी का 11 मिलियन डॉलर है, 11 बिलियन डॉलर, और ड्रीम इलेवन का 8 बिलियन डॉलर मूल्यांकन किया गया है। भारत के जो कुल 138 यूनिकॉर्न हैं, इनमें से 70 भारतीय सह संस्थापकों द्वारा स्थापित किए गए हैं, लेकिन उनका मुख्यालय जो है भारत के बाहर स्थित है, जबकि 68 जो हैं वह भारत में स्थित हैं। और इन 70 में से जो चौंसठ हैं वो संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। जो सत्तर भारतीय संस्थापकों द्वारा यूनिकॉर्न स्थापित किए गए हैं, तो उनमें से सत्तर यूनिकॉर्न्स में से अड़सठ तो भारत भारत से बाहर जो स्थित हैं, वे चौंसठ जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है और यूके में दो स्थित हैं और जर्मनी, सिंगापुर, इंडोनेशिया और मैक्सिको में एक एक स्थित हैं। और हुरुन की रिपोर्ट से यह भी पता चलता है कि जो भारत के गैजेट्स की संख्या के मामले में तीसरे स्थान पर हैं, जो 2000 के दशक में स्थापित स्टार्टअप हैं जिनकी कीमत 500 मिलियन डॉलर है, उससे अधिक है जो अभी तक सूचीबद्ध नहीं की गई हैं। आगे चलते हैं आज के अगले प्रश्न पर। तो आज का अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है इक्कीस अप्रैल को। सिविल सेवा दिवस जो है यह प्रत्येक वर्ष 21 अप्रैल को मनाया जाता है। सिविल सेवाओं को भारत का स्टील फ्रेम कहा जाता है। तो सिविल सेवा जो है इसको भारत का भारत का स्टील फ्रेम कहा जाता है। स्टील फ्रेम की संज्ञा इसको दी जाती है। राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस 2023 की थीम जो रखी गई है, तो इसकी जो थीम रखी गई है, इसकी थीम रखी गई है विकसित भारत। तो 2023 का जो थीम रखा गया है राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस का, वह है विकसित भारत। और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने 20 अप्रैल 2023 को नई दिल्ली में, तो यह जो राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस था यह सोलहवां था, सोलहवां लोक सेवा दिवस समारोह का उद्घाटन किया। उपराष्ट्रपति ने जोर देकर कहा कि भारत के हित को हमेशा सर्वोपरि रखना है और हमारा सामूहिक जो है सर्वोहित रखना और यह हमारा सामूहिक धर्म है। राष्ट्र के प्रशासन के साथ साथ नीति कार्यान्वयन और नीति निर्धारण के लिए जिम्मेदार अस्थायी कार्यकारी अधिकारियों को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस पर सम्मानित किया जाता है। सिविल सेवाओं के महत्व को उजागर करने और राष्ट्र निर्माण की दिशा में सिविल सेवा में अधिकारियों द्वारा किए गए कार्यों को याद करने के लिए प्रत्येक वर्ष 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग और कार्मिक लोक शिकायत और जो पेंशन मंत्रालय है या इसके द्वारा आयोजित किया गया, केंद्र और राज्य सरकारों के उन अधिकारियों को इसमें एक एक साथ ले ले जाया जाता है। और जो इसका इतिहास जो है, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस का इतिहास जो है, यह पहली बार कब मनाया गया? तो इसका पहली बार मनाया जाना 21 अप्रैल 2006 को यह पहली बार मनाया गया था। तो राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस जो है 21 अप्रैल 2006 को पहली बार मनाया गया था।
हमारे पहले गृह मंत्री जिन्हें भारत के लौह पुरुष के रूप में जाना जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो कि नागरिक सेवाओं को राष्ट्र निर्माण के एक आवश्यक घटक के रूप में मानते थे, उन्होंने इसकी शुरुआत की। उन्नीस सौ सैंतालीस में मेटकाफ हाउस दिल्ली में जो अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवा प्राधिकरण स्कूल में परीक्षाधीन अधिकारियों को संबोधित करते हुए उन्होंने पहली बार सिविल सेवकों को भारत का स्टील फ्रेम कहा था। तो स्टील फ्रेम किसने कहा था? या उन्नीस सौ सैंतालीस में जो मेटकाफ हाउस है दिल्ली में अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवाओं को पहली बार भारत का स्टील फ्रेम कहा गया था। आगे देख लेते हैं आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो यह सोनम वांगचुक को प्रदान किया गया है। सोनम वांगचुक को जो है यह प्रतिष्ठित संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जो कि यह students educational and cultural movement of Ladakh के संस्थापक हैं और निदेशक भी हैं। तो आप इनके संस्था जो है स्टूडेंट नोट कर सकते हैं, students, students educational, students educational and cultural, cultural movement, cultural movement of Ladakh या इसके संस्थापक और निदेशक हैं। इसके तहत इनको एक करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि जो है प्रदान की गई है। तो इनको जो है एक करोड़, एक करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की गई है। और जो सोनम वांगचुक हैं इनको अप्रैल 2023 को संतोकबा की पुण्यतिथि पर लद्दाख के होटल जेन में यह पुरस्कार प्रदान किया गया। यह पुरस्कार इंजीनियर से शिक्षा सुधारक बने लद्दाख की प्रथम महिला जो नीलम मिश्रा हैं, जो समारोह की मुख्य अतिथि थीं, और राहुल ढोलकिया उद्यमी और जो शाहरुख खान के हाथों से इनको प्रदान किया गया। सोनम वांगचुक जो हैं, सोनम वांगचुक ने आइस स्तूप तकनीक का आविष्कार किया है, जो शंकु के आकार के बर्फ के ढेर के रूप में सर्दियों के पानी को संग्रहित करके कृत्रिम ग्लेशियर बनाते हैं और इससे गर्मियों में लद्दाख के पानी के संकट का समाधान सुनिश्चित हुआ है। उनके द्वारा डिजाइन किया गया जो सेकमॉल है, सेकमॉल परिसर जो है या सोनम वांगचुक द्वारा डिजाइन किया गया है, जो कि सौर ऊर्जा पर चलता है और खाना पकाने, रोशनी या हीटिंग के लिए जीवाश्म ईंधन का उपयोग नहीं करता है। तो यह जो है यह सौर ऊर्जा से चलता है। जो सेकमॉल है यह सौर ऊर्जा से संचालित होता है।
और ये संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार जो है यह Ramakrishna exports M R K, Ramakrishna Ramakrishna exports M R K जो एक अग्रणी हीरा क्राफ्टिंग और निर्यात कंपनी है, इन्होंने 2002 में इस पुरस्कार की स्थापना की थी। तो मानवतावादी पुरस्कार की जो स्थापना हुई थी या 2002 में इस पुरस्कार की स्थापना हुई थी। और जो स्वर्गीय संतोकबा ढोलकिया हैं उनके आदर्शों का समर्थन करने के लिए काम करने वाले लोगों को सम्मानित किया जाना है, जिसमें कड़ी मेहनत, सकारात्मकता, देखभाल, प्यार, प्रशंसा और विकास शामिल है, जो कि इनकी पुण्यतिथि पर प्रस्तुत किया जाता है। पिछले पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं में टाटा सन्स के पूर्व अध्यक्ष रतन टाटा, नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी और अंतरिक्ष वैज्ञानिक और इसरो के पूर्व अध्यक्ष जो हैं ए एस किरण कुमार, इनको दिया गया था। अब आगे देख लेते हैं हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय क्वांटम मिशन को किस अवधि के लिए प्रारंभ किया गया है? तो केंद्र सरकार ने 6000 करोड़ की लागत से 8 वर्ष के लिए यह क्वांटम मिशन प्रारंभ किया गया है। यह प्रोग्राम 8 वर्ष के लिए 8 वर्ष के लिए प्रारंभ किया गया है। और इसकी शुरुआत कब हुई? तो ये राष्ट्रीय क्वांटम मिशन की शुरुआत हुई 19 अप्रैल 2023 को और यह आगामी 8 वर्षों के लिए शुरू किया गया है। और यह प्रौद्योगिकी में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान को विकास को पोषित करने के लिए राष्ट्रीय क्वांटम मिशन को मंजूरी दी गई है और यह मिशन 8 वर्ष की अवधि के लिए 2023-24 से प्रारंभ होकर के 2030-31 तक इसको प्रारंभ किया गया है, जो कि 6000 करोड़ से अधिक की लागत से प्रारंभ हुआ है। इस तरह भारत के एक मिशन के रूप में जो है क्वांटम तकनीक के विकास का कार्यक्रम घोषित करने वाला हमारा भारत 7वां देश बन गया है। इससे पहले जो है नोट कर लेते हैं कौन-कौन से देश ये ऐसा कर चुके हैं। अमेरिका है, चीन है, कनाडा, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया, फिनलैंड और फ्रांस। तो ये जो क्वांटम मिशन है इसको करने वाले अब तक 6 देश कर चुके हैं और 7वें स्थान पर हमारा भारत है। तो क्वांटम टेक्नोलॉजी क्या है? क्वांटम टेक्नोलॉजी जो है तो एक क्वांटम टेक्नोलॉजी का आप समझ सकते हैं, या तकनीक शास्त्रीय कंप्यूटरों की तुलना में सूचनाओं को संशोधित करने के लिए क्वांटम यांत्रिकी के सिद्धांतों का उपयोग करती है। जैसे कंप्यूटर में बिट्स होता है 0 और 1, जीरो एक के साथ प्रतिनिधित्व करता है, जैसे कि कंप्यूटर में जीरो और एक ही कमांड दिया जाता है और यह आगे अपना संशोधित करके कंप्यूटिंग कर लेता है। तो क्वांटम कंप्यूटिंग में सूचना को क्वांटम बिट्स या क्यूबिट्स का उपयोग करके संशोधित किया जाना है, जो सुपर पोजीशन की स्थिति में मौजूद हो सकता है, जिसमें एक समय में जीरो, जीरो और एक दोनों का प्रतिनिधित्व करने की क्षमता विकसित होती है। आगे देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हाल ही में मादक पदार्थ रोधी बल के प्रमुखों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ है? तो नई दिल्ली में आयोजित हुआ है यह मादक पदार्थ रोधी बल के प्रमुखों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन, और इसको हमारे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जो हैं, अमित शाह के द्वारा इसका आयोजन किया गया। अमित शाह ने इसका उद्घाटन किया। तो हमारे अमित शाह जो हैं केंद्रीय गृह मंत्री हैं और इसका आयोजन जो है यह 19 अप्रैल को इसका आयोजन किया गया, जो कि, कि हमारे केंद्र शासित प्रदेश नई दिल्ली में इसका राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ। एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स जो है, एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों यानी कि यूटी, तो राज्य जो राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनके प्रमुखों के इनके प्रमुखों को नई दिल्ली में बुलाया गया और यहाँ पर इस मादक पदार्थ रोधी जो बल है इनको संबोधित किया गया। तो गृह मंत्रालय ने दिसंबर 2021 में ही राज्यों को ड्रग्स के खतरे से लड़ने और ड्रग्स मुक्त भारत के सपने को साकार करने के लिए, तो यह जो हमारा ड्रग्स मुक्त भारत अभियान जो चल रहा है उसी के अंतर्गत इन महानिदेशकों यानी कि इसमें डीजीपी लेवल के लोग आए थे और इसमें जो है एएनटीएफ बनाने का निर्देश दिया गया है। अमित शाह ने वार्षिक रिपोर्ट 2022 और drug free India narco narcotics control bureau जो हमारा एनसीबी है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, इसकी राष्ट्रीय संकल्प पुस्तिका भी जारी की है। अमित शाह ने एक मोबाइल ऐप और वेब पोर्टल मैप ड्रग्स भी शामिल किया है, जो देश में अवैध खेती की पहचान करने और उसे नष्ट करने में मदद करेगा। इस दौरान जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उसने एक राष्ट्रीय कॉल सेंटर मानस भी लॉन्च किया है। तो एमएचए द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा एक मानस, मानस कॉल सेंटर भी, मानस कॉल सेंटर भी लॉन्च किया गया है।
जिससे अवैध दवाओं के व्यापार में डार्कनेट और क्रिप्टो करेंसी की बढ़ते उपयोग से निपटने के लिए एक प्रभावी प्रणाली भी रखी जा रही है। केंद्रीय गृह मंत्री ने एनसीबी इंदौर क्षेत्रीय इकाई के कार्यालय परिसर का वर्चुअली उद्घाटन किया। इनमें अपने संबोधन में अमित शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में हम दो हज़ार सैंतालीस तक मादक पदार्थ मुक्त भारत बनाने में दो हज़ार सैंतालीस तक हम मादक मुक्त पदार्थ मुक्त भारत बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं और मंत्रालय ने त्रियामी त्रिआयामी रणनीति बनाई है। संस्थागत ढांचे को मजबूत करना है, मादक पदार्थ रोधी सभी एजेंसियों के बीच समन्वय और जन जागरूकता के लिए समग्र अभियान चलाया जाएगा। आज का अगला प्रश्न हमारा है, दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार या आशा भोसले जी को दिया गया और पहला जो है, पहला वह हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था। तो प्र, जो हैं आशा भोसले जो हैं या प्रख्यात गायिका, इनको लता मंगेशकर की याद में मंगेशकर परिवार और ट्रस्ट द्वारा स्थापित लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार समारोह 24 अप्रैल को आयोजित किया जाए गया है। तो 24 अप्रैल को इसका आयोजन किया गया, जो कि इनके पिता की मृत्यु की वार्षिक उपलक्ष्य में है। लता मंगेशकर की छोटी बहन आशा भोसले पुरस्कार के प्राप्तकर्ता, तो यह पुरस्कार आशा भोसले जी को हैंडओवर किया जाएगा। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो है यह वार्षिक पुरस्कार है जो किसी ऐसे व्यक्ति को प्रदान किया जाता है जो राष्ट्र और उनके लोगों और अपने समाज के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। लता दीनानाथ पुरस्कार जो है यह पिछले वर्ष शुरू हुआ था और इसके जो पहली बार सम्मानित किया गया तो पहली बार सम्मानित किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहली बार इस पुरस्कार को प्रदान किया गया और इसके अन्य विजेता में जैसे हैं मास्टर दीना दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, जो कि वरिष्ठ गजल गायक पंकज उधास जी हैं, उनका उनको दिया गया। वर्ष का जो सर्वश्रेष्ठ नाटक पुरस्कार है वह प्रशांत डामले को दिया गया। फैन फाउंडेशन के गौरी थिएटर को नियम व अति लघु के लिए दिया गया। सामाजिक सेवा का पुरस्कार सदगुरु सेवा संघ ट्रस्ट को दिया गया। वागलिसानी पुरस्कार ग्रंथाली प्रकाशन को साहित्य में योगदान के लिए दिया गया। सिनेमा और नाटक में योगदान देने के लिए विशेष पुरस्कार अभिनेता निर्देशक प्रसाद ओक को दिया गया और सिनेमा में योगदान के लिए विशेष पुरस्कार अभिनेत्री विद्या बालन को दिया गया। आज का हमारा अगला प्रश्न है, वित्त वर्ष 2023 में भारत का सर्वाधिक निर्यात वाला जिला कौन सा है? तो भारत में जो है हमारे गुजरात का ये जामनगर, जामनगर जो है यह शीर्ष निर्यात वाला जिला है। तो गुजरात का जामनगर शीर्ष निर्यात वाला जिला बन गया। इसने वित्त वर्ष 2023 जनवरी तक, जनवरी 2023 तक मूल्य के संदर्भ में भारत के निर्यात में लगभग 24% की भागीदारी निभाई है। तो निर्यात में 24% की हिस्सेदारी जामनगर गुजरात की है। तो गुजरात में सूरत और महाराष्ट्र में मुंबई उपनगर दूरी के आधार पर क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर है। तो यह सूरत जो है यह दूसरे स्थान पर है और मुंबई तीसरे स्थान पर है। वित्त वर्ष 2023 में देश के निर्यात में लगभग साढ़े चार प्रतिशत की भागीदारी इन्होंने की है। शीर्ष 10 में अन्य जिलों में जैसे कन्नड़ का, दक्षिण कन्नड़ में कर्नाटक हो गया, देवभूमि में द्वारका हो गया, भरूच में कच्छ हो गया जो कि गुजरात में ही है, मुंबई महाराष्ट्र में मुंबई है, कांचीपुरम तमिलनाडु की और गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश। ये प्रमुख जिले हैं जिन्होंने सिर्फ 10 में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और मुख्य उत्पाद में जो हैं तो मुख्य उत्पाद क्या है? मुख्य उत्पाद में है पेट्रोलियम उत्पाद। तो पेट्रोलियम उत्पाद, तो पेट्रोलियम उत्पाद सबसे ज़्यादा जामनगर, उसके बाद दक्षिण कन्नड़ कर्नाटक का और बेगूसराय। कीमती पत्थर जो हैं, कीमती पत्थर और आभूषण जो हैं इनमें सूरत और मुंबई आगे हैं, सूरत और मुंबई आगे हैं। चावल, गेहूं और अन्य अन्य अनाज में है, जैसे कि चावल का निर्यात करने में, गेहूं का निर्यात करने में और अन्य अनाजों की निर्यात करने में करनाल हो गया हरियाणा का, रायपुर हो गया और पूर्वी गोदावरी हो गई। और स्मार्टफोन में, स्मार्टफोन के निर्यात में और इलेक्ट्रॉनिक कलपुर्जों के निर्यात में एक गौतम बुद्ध नगर हो गया, गौतम बुद्ध नगर जो कि उत्तर प्रदेश में है, कांचीपुरम हो गया, कोलार हो गया बेंगलुरु का। और फार्मास्यूटिकल उत्पाद में मेडचल कलजगरी अहमदाबाद है और रंगा रेड्डी हैं, सोलन और विशाखापट्टनम क्रमशः अगले स्थान पर हैं। आज के अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में साथी पोर्टल व मोबाइल ऐप का शुभारंभ किसने किया? तो हमारे जो कृषि और किसान कल्याण मंत्री जो नरेंद्र सिंह तोमर हैं, इन्होंने साथी पोर्टल व मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया है, जो कि 19 अप्रैल 2023 को, 19 अप्रैल 19 अप्रैल 2023 को साथी साथी S A T H I, आप इसका पूरा नाम लिख सकते हैं, seed traceability, seed, seed traceability authentication and authentication and holistic, holistic inventory, holistic inventory इसका पूरा नाम है साथी का। और मोबाइल ऐप साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप जो लॉन्च किया गया है, इसका पूरा नाम seed traceability authentication and holistic inventory है, जो कि बीज उत्पादन गुणवत्ता की चुनौतियों से निपटने के लिए डिजाइन की गई है। बीज ट्रेसेबिलिटी जो है यह प्रामाणिक, प्रमाणीकरण और इन्वेंट्री के लिए एक केंद्रीकृत ऑनलाइन प्रणाली है। इसे एनआईसी द्वारा केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है, जो कि उत्तम बीज और समृद्ध किसान की थीम पर विकसित किया गया है। साथ ही पूर्व जो है सारथी पोर्टल जो है यह गुणवत्ता आश्वासन प्रणाली सुनिश्चित करेगा, बीज उत्पादन श्रृंखला में बीज के स्रोत की पहचान करेगा। इस प्रणाली में बीज श्रृंखला के एकीकृत सात वर्टिकल शामिल होंगे: अनुसंधान संगठन, बीज प्रमाणन, बीज लाइसेंसिंग, बीज सूची, डीलर से किसान बिक्री, किसान पंजीकरण और बीज डीबीटी के माध्यम से इसका निर्धारण किया जाएगा। भारत का पहला वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप जो है वह सीयूबी यानी कि सिटी यूनियन बैंक लिमिटेड है, जिसने एक नई सुविधा पेश की है जो ग्राहकों को बैंक के मोबाइल बैंकिंग ऐप से लॉगिन करते समय आवाज़ आधारित पहचान का उपयोग करने की अनुमति देती है। आज देख लेते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में हुन थदौ सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये इसका आयोजन मणिपुर में किया गया। मणिपुर में कांगपोकपी जिले में थॉमस ग्राउंड में पांचवा या पांचवा हुन थदौ सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन किया गया। तो मणिपुर के मुख्यमंत्री बीरेन ने दो दिवसीय उत्सव के उद्घाटन समारोह में भाग लिया। हुन उत्सव एक वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव है। तो यह हुन थदौ जो सांस्कृतिक उत्सव है यह वार्षिक उत्सव है। इसे समुदाय के अनुसार नए साल के आगमन पर मनाया जाता है। हुन उत्सव ठडौ जनजाति के सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक जीवन में लगभग हर चीज़ के लिए प्रथा, संस्कृति, धार्मिक मामले और सबसे बड़े अवसर के रूप में आयोजित किया जाता है। यह जो है समय का, यह समय का उत्सव है।
समय का उत्सव है मतलब कि नए साल का उत्सव, जो नए साल का आगमन होता है उस, उस पर यह उत्सव मनाया जाता है। इस दौरान जो है नई चीज़ों से संबंधित कई संस्कार और अनुष्ठान किए जाते हैं। खेतों में बोए गए बीजों के अंकुरण और अंकुरण को कर्मकांडों में सबसे अधिक महत्व दिया जाता है। दूसरे की यह एक परिवार जिसमें थाडस एक सर्वशक्तिमान ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार करते हैं और प्रतीकात्मक डोइबोम में अपने ईश्वर की पूजा करते हैं। इस अवसर के दौरान परिवार में भाग्य की गणना की जाती है। परिवार समृद्ध होगा, स्वस्थ होगा और उन पर कोई विपदा नहीं आएगी। इसका परीक्षण इस अवसर पर किया जाता है। हुन के दौरान मुखिया और उनकी मंत्री परिषद गांव में शांति बनाए रखने, विवाद, झगड़े और अन्य मामलों को सुलझाते हुए हुन समारोह के दौरान महिलाओं के श्रम को स्वीकार किया जाता है। बच्चों को बड़ों से आशीर्वाद दिया मिलवाया जाता है। तो आज के प्रश्न हमारे यहीं समाप्त होते हैं। तो आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें।